सब्सक्राइब कीजिए DHYEYA IAS channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, DHYEYA TV में आपका स्वागत है। मैं हूं QURBAN ALI और आप देख रहे हैं हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम राष्ट्रीय मुद्दे, जिसमें आज हम बात करेंगे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण की। पिछले दिनों राजधानी दिल्ली की आबोहवा काफ़ी ख़तरनाक स्तर तक पहुंच गई। दिल्ली-NCR इलाके में वायु प्रदूषण का स्तर अत्यंत गंभीर श्रेणी में पहुंच गया है, जिसके कारण पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण एवं संरक्षण प्राधिकरण को हेल्थ इमरजेंसी का ऐलान करना पड़ा। दरअसल नवंबर के पहले सप्ताह के दौरान दिल्ली-NCR में एयर क्वालिटी इंडेक्स का आंकड़ा 700 के पार पहुंच गया था। इसके अलावा दिल्ली से सटे इलाकों में भी प्रदूषण का स्तर 500 AQI के करीब था। स्वास्थ्य इमरजेंसी लागू होने के बाद दिल्ली, फरीदाबाद, गुरुग्राम, गाज़ियाबाद, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में कई इमरजेंसी कदम उठाए गए। स्थिति में थोड़ा सुधार तो हुआ है, लेकिन हालात अभी भी बहुत अच्छे नहीं हैं। गौरतलब है कि भारत में हर साल करीब 25 लाख लोग प्रदूषण की भेंट चढ़ जाते हैं। राष्ट्रीय मुद्दे में आज हम बात इसी विषय पर करेंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं देश के जाने माने पर्यावरणविद प्रोफेसर सी के वार्ष्णेय और वायु प्रदूषण के जानकार बी सेन गुप्ता। आप दोनों का स्वागत है। इससे पहले कि हम इस विषय पर बातचीत शुरू करें, आइए देख लेते हैं इस बारे में एक रिपोर्ट।
विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक वायु प्रदूषण एक ऐसी स्थिति है जिसमें वातावरण में इंसान और पर्यावरण को हानि पहुंचाने वाले तत्व ज़्यादा मात्रा में जमा हो जाते हैं। भारत में वायु की गुणवत्ता को मापने के लिए केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा एक वायु गुणवत्ता निगरानी प्रणाली यानी सफर का संचालन किया जा रहा है। सफर का पूरा नाम system of air quality weather forecasting and research है। सफर के आंकड़ों के मुताबिक दिल्ली में वायु की गुणवत्ता में गिरावट का ये मौजूदा स्तर सर्वाधिक निम्न है। इसी साल अप्रैल महीने में अमेरिका स्थित हेल्थ effects इंस्टीट्यूट द्वारा state of global air report 2019 जारी की गई। इस रिपोर्ट में बताया गया कि साल 2017 में वायु प्रदूषण के कारण होने वाली बीमारियों से 12 लाख भारतीयों की मौत हुई है। भारत में वायु प्रदूषण अब सभी स्वास्थ्य जोखिमों में मौत का तीसरा सबसे बड़ा कारण है, जो धूम्रपान के ठीक ऊपर है। सतत विकास लक्ष्यों यानी एसडीजी के तहत पर्यावरणीय खतरों को कम करने के लिए कुछ लक्ष्य तय किए गए हैं। गौरतलब है कि जून 1972 में स्टॉकहोम में आयोजित मानव पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के निर्णयों को लागू करने के लिए भारत सरकार ने एक कानून बनाया था। प्रदूषण से निपटने के लिए बनाए गए इस कानून का नाम वायु प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम 1981 रखा गया।
इस कानून के तहत केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को कुछ शक्तियाँ और कार्य दिए गए हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड हवा की गुणवत्ता के लिए मानकों को निर्धारित करने का काम करता है। वायु प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए 10 जनवरी 2018 को राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम शुरू किया गया। ये समयबद्ध तरीके से लागू किया जाने वाला एक पाँच वर्षीय कार्यक्रम है। इसका मुख्य मकसद वायु प्रदूषण को रोकना है। इस कार्यक्रम में 102 प्रदूषित शहरों में वायु प्रदूषण कम करने का लक्ष्य रखा गया है। भारत में पीएम 2.5 यानी पार्टिकुलेट मैटर का बढ़ता स्तर वायु प्रदूषण के लिहाज से सबसे गंभीर समस्या है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक पीएम 2.5 की सुरक्षित सीमा माइनस चालीस माइक्रोग्राम प्रति मीटर क्यूब निर्धारित की गई है, जबकि देश की राजधानी दिल्ली में यह स्तर अक्सर ही 200 माइक्रोग्राम प्रति मीटर क्यूब के करीब बना रहता है। पार्टिकुलेट मैटर को अभिकरणीय पदार्थ के नाम से भी जाना जाता है। ये हमारे वायुमंडल में उपस्थित बहुत छोटे कण होते हैं जिनकी मौजूदगी ठोस या तरल अवस्था में हो सकती है। पार्टिकुलेट मैटर वायुमंडल में निष्क्रिय अवस्था में होते हैं, जो कि अति सूक्ष्म होने के कारण सांसों के जरिए हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और कई जानलेवा बीमारियों का कारण बनते हैं।
प्रोफेसर सी के वार्ष्णेय साहब, मैं इस चर्चा की शुरुआत आपसे करूंगा। अब तो लगता है कि हर साल ही इस विषय पर बात करनी ज़रूरी हो गई है। पिछले साल भी हमने इस पे कार्यक्रम किया था और आपसे बात की थी। ये जो एनसीआर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है और इसके आसपास जो हालात ख़राब हैं, ये हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई है, 700 से ऊपर आंकड़ा पहुंच गया जो 40 से ऊपर नहीं होना चाहिए। किस तरह से देखते हैं आप इन हालात को?
देखिए, मैं आपकी जो प्रश्न है उसको दो तरीके से जवाब दूंगा। पहली बात तो यह है कि जैसा आपने कहा हर साल ये एक रिचुअल की तरह बढ़ता है, हम लोग बातचीत भी करते हैं, लेकिन सिर्फ बातचीत करके आगे उसके ऊपर कार्रवाई बहुत ढीली या नगण्य के बराबर है। तो ये एक सबसे दुखद बात है। दूसरी बात यह है कि जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है इसकी जो मात्रा है वो बढ़ती चली जा रही है और स्वास्थ्य के ऊपर इसका बहुत कुप्रभाव पड़ता है। आपने बताया कि इतने सारे लोगों की जो मृत्यु है उसके लिए वायु प्रदूषण को ज़िम्मेदार ठहराया गया है। तो आंकड़े तो बहुत हैं, लेकिन वास्तव में बात यह है कि जो नहीं हुई जिनकी मौत होती है उनकी उम्र दराजी में बहुत कम हो, हो जाती है और जिसका पता चलाना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये सत्य है कि जिस तरीके से प्रदूषण बढ़ रहा है और जिस तरीके से हमारा जो उससे रिएक्शन होता है उससे हमारे पूरे बदन का सिस्टम बहुत प्रभावित रहता है। अक्सर हम लोग बात करते हैं कि कितनी मौत हो गई या कितनी वजह से ये गड़बड़ कर रहा है, आंखें ख़राब हो गई, गला ख़राब हो गया, नज़ला हो गया। लेकिन उसके साथ साथ एक और बात भी है, खेती के लिए भी ये बहुत ही दुष्कारी है और खेती के जो उपज है उसके ऊपर भी इसका बहुत प्रभाव पड़ता है। सीधी सीधी बात है कि जब धूल रहेगी और धुंध रहेगी तो जो सूर्य की किरणें हैं वो पेड़ पौधों को उतनी मात्रा में उनकी ऊर्जा नहीं मिल पाती है ताकि वो पूरी तरीके से अपने जो उपज है उसको अंजाम दे सकें। तो किसान की मेहनत के बावजूद भी वो किसान उतनी ज़्यादा उपज नहीं ले पाता है जितना कि वो पोटेंशियली ले सकता है।
दूसरी बात जो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि प्रदूषण के बहुत सारे कारण हैं और जैसे जैसे साल गुजरती है, हर साल और हर महीने उस कारण वो बदलते रहते हैं। कभी कोई ज़्यादा हो जाता है, कभी कोई कम हो जाता है। घटक बहुत सारे हैं, लेकिन सबसे जो दुष् कहना चाहिए परिणाम निकलता है वो इसलिए कि इसके ऊपर बातचीत होकर रह जाती है और हम एक्शन नहीं ले पाते हैं। और ख़ास तौर से जब ये भयानक स्थिति में आ जाता है तभी बातचीत शुरू होती है। और जैसे ही साल का समय बदलता है और जैसे ही थोड़ी गर्मी आती है, प्रदूषण का स्वयं और मैं समझता हूँ प्राकृतिक रूप से स्तर थोड़ा कम होता है। हालांकि अभी भी वो मानक से बहुत अधिक रहता है, लेकिन स्थिति इतनी गंभीर नहीं होती है और हम फिर भूल जाते हैं और कई महीने तक ये स्थिति साफ रहती है।
मैं आता हूँ प्रोफेसर साहब के पास। बी सी एन गुप्ता साहब, आप तो Air Pollution के माहिर हैं, एक्सपर्ट हैं। ये क्या कारण है कि कई वर्षों से हम देख रहे हैं कि पराली जलाने का एक कारण बता दिया जाता है, कुछ कुछ दूसरा कारण बता दिया जाता है, मेनली पराली को भी कहा जाता है कि हरियाणा और पंजाब में और पश्चिम उत्तर प्रदेश में, लेकिन क्या इसका एक तो आपकी नज़र में कारण क्या है?
जी देखिए, <clears throat> ये इसके जो एनसीआर रीजन में जो वायु प्रदूषण है, इसके मेरे हिसाब से 9 या 10 मेजर कारण हैं। मैं एक एक करके गिनाऊंगा आपको और उसमें थोड़ा सा मैं अपनी टिप्पणी दूंगा। नंबर सबसे पहली है जो ये वेहिकुलर Air Pollution है। गाड़ियों की संख्या एनसीआर रीजन में बहुत बढ़ गई है। जब हम लोग केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड में काम शुरू किया था उस वक्त केवल 5 लाख गाड़ियाँ थी, आज जो है 120 लाख गाड़ियाँ हैं। 120 लाख गाड़ियाँ में आपके 70% जो है टू, टू व्हीलर है। तो ये आप देख लीजिए कि गाड़ियों की संख्या बढ़ती जा रही है, आपकी रोड की क्षमता उतनी ही है लेकिन गाड़ियों की संख्या बढ़ती जा रही है, गाड़ी बम्पर टू बम्पर चल रही है और गाड़ियों की स्पीड कम हो गई है। दो, नंबर दो, जो हम जो तेल, जो पेट्रोल या डीजल जो यूज़ करते हैं वो एडल्ट्रेटेड है। इसमें नॉर्थ इंडिया में काफ़ी मात्रा में एडल्ट्रेशन होती है। और एडल्ट्रेशन किससे होती है? कोई भी जो सॉल्वेंट जो है पेट्रोल और डीजल से सस्ती है उससे एडल्ट्रेट किया जाता है, इसके कारण वायु प्रदूषण बढ़ता है। ये एक कारण हुआ। दूसरा कारण है ये दिल, राजधानी दिल्ली के चारों तरफ जो शहर हैं, गाज़ियाबाद, फरीदाबाद, गुड़गांव, नोएडा, इसमें बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हैं, छोटी इंडस्ट्रीज़ हैं। ये ब्रिक किल्स हैं, लाइम किल्स हैं, रोटरी फर्नेस हैं, आर्क फर्नेस हैं, स्टील रोलिंग मिल्स हैं। ये लोग जो हैं छोटी इंडस्ट्री जो लाद संख्या में बहुत ज़्यादा हैं, इनका पोल्यूशन जो है दिल्ली को अफेक्ट करता है और दिल्ली का पोल्यूशन उनको अफेक्ट करता है। तो अगर हम दिल्ली में, अगर हम दिल्ली गवर्नमेंट और CPCB और डीपीसीसी जितना भी प्रयत्न कर लें, अगर ये आसपास के राज्यों शहरों से जब पोल्यूशन कम नहीं होगा तो इस पर कुछ नहीं हो सकता। नंबर तीन, दिल्ली-NCR रीजन में अगर आप 100 किलोमीटर देख लें तो इसमें 13 कोल बेस्ड पावर स्टेशन है।
जिनका इम्पैक्ट दिल्ली में होता है। हरियाणा में है, आपके पानीपत सोनीपत में है, फरीदाबाद में है, दादरी में है। अब ये सारे कोल बेस्ड पावर स्टेशन कोयला जलाते हैं। अच्छा, कोयला जलाने से प्रदूषण जो है एक पार्टिकुलेट मैटर आता है, दूसरा सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन और मरकरी आता है। ये सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन का मानक हमारे देश में 2015 में बन गए थे कि आपको इसको कंट्रोल करना है, लेकिन सरकार ने उसमें पाँच साल की अवधि दे दी, अब वो 2022 से होगा। और ये जो सल्फर डाइऑक्साइड और नॉक्स ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन जो हंड्रेड ऑफ टन्स में निकलते हैं, ये जो है एटमॉस्फेरिक कंडीशन में कन्वर्ट हो जाते हैं सल्फेट और नाइट्रेट में, और ये part of the part of the particulate matter PM two point five का हो जाता है। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें हम कंट्रोल कर सकते हैं, हम कर नहीं रहे हैं। चौथा, पांचवा, डीजी सेट्स। अब दिल्ली-NCR रीजन में तकरीबन तीन लाख से पाँच लाख डीजी सेट्स हैं। आप गुड़गांव में चले जाइए, बड़े बड़े बिल्डिंग में परमानेंट इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं है, वो लोग जो डीजी सेट पे चलाते हैं जो मेगावाट के रेंज में है। और दिल्ली में हर जगह डीजी सेट्स हैं। ऑफ कोर्स दिल्ली में भी पावर सप्लाई इंप्रूव हो गई है, लेकिन डीजी सेट चलते हैं, उससे बहुत प्रदूषण होता है और वो ग्राउंड लेवल पे पोल्यूशन करती है। इसके अलावा जो है दिल्ली-NCR रीजन में, क्योंकि गंगा बेसिन की मिट्टी अच्छी है, तो यहाँ पे तकरीबन पाँच हज़ार से लेके आठ हज़ार ब्रिक किल्स हैं, जो देश के किसी जगह भी इतना कंसंट्रेटेड नहीं है। अब ब्रिक किल्स वाले जो हैं वो बहुत उनकी ओल्ड टेक्नोलॉजी है, ये कोई पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से परमिशन नहीं लेते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड से परमिशन नहीं लेते हैं, और ये चलाते हैं और ये मूव करते रहते हैं। तो गंगा बेसिन में इतनी ज़्यादा नंबर ब्रिक किल्स है, इनसे काफ़ी प्रदूषण होता है। एक और चीज़ मैं बहुत इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ आपको, ये तो आपका man made sources of pollution हुए, लेकिन एक है माइक्रोमीटरोलॉजिकल कंडीशन। अब दिल्ली में क्या होता है, दिल्ली-NCR में, पूरे नॉर्थ इंडिया में ये जाड़ों के वक्त, ये जो जाड़ा अभी शुरू हो रहा है, अभी जो है विंड बहुत काम कंडीशन में चली जाती है। हम काम कंडीशन जब तब कहते हैं जब इसकी विंड स्पीड जो है पॉइंट फाइव मीटर्स पर सेकेंड से कम हो, इसमें विंड जो है मूव नहीं करती। दूसरा जो है हम मीन मिक्सिंग हाइट कहते हैं, ये जो है जाड़ा होते ही ये रात में कम हो जाती है। मैंने अभी लास्ट वीक पूरा अध्ययन किया इसका। मीन मिक्सिंग हाइट जो है रात को दस मीटर रह जाती है और दिन में ये बढ़ के एक हज़ार मीटर हो जाती है। एक हज़ार, सॉरी, सौ मीटर और एक हज़ार मीटर। तो दिन में तो हमें बहुत ज़्यादा एयर मिलता है डाइल्यूशन के लिए, लेकिन रात में एक बाउंड्री लेयर जो सौ मीटर तकरीबन होती है, अस्सी मीटर, नब्बे मीटर, सौ मीटर, उसमें सारे पोल्यूटेंट ट्रैप हो जाती है और कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। इसीलिए अर्ली मॉर्निंग से अर्ली मॉर्निंग नौ बजे तक जब ये मिक्सिंग हाइट ब्रेक नहीं होती है तब तक पोल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा रहता है। तो ये दो चीज़ जो है हम कुछ नहीं कर सकते, ये तो हमें जाड़े में नॉर्थ इंडिया में झेलना पड़ेगा कि Due to the low wind speed और मीन मिक्सिंग हाइट लो के लिए पोल्यूशन बहुत बढ़ता है। तो ये सब कारण है जिससे पोल्यूशन बढ़ रहा है। और जैसे प्रोफेसर साहब ने बताया कि केवल आंकड़े वो लेने से, आंकड़े जनरेट करने से कुछ नहीं होगा। हम जो है हर साल स्टेशन बढ़ाते जा रहे हैं। पहले हमारा दस स्टेशन था, अब जो है बढ़ के 126 स्टेशन हो गए हैं। आंकड़े वही आ रहे हैं, पोल्यूशन लेवल ज़्यादा है, लेकिन उससे क्या हमें कोई ठोस कदम उठाने चाहिए।
ठीक, ठोस कदम उठाने चाहिए प्रोफेसर साहब, लेकिन ठोस कदम उठाए नहीं जा रहे हैं और आप भी ये कह रहे हैं कि रस्म अदायगी हो जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जो ये अपने आंकड़े दिए सरकार को, उसके बाद केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने एक ये सफ़र प्रणाली शुरू की है। क्या कहेंगे आप, इससे कुछ कम हो पाएगा प्रदूषण?
देखिए, इससे कम तो क्या होगा, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है पूर्वानुमान हमको मिल सकता है, और अगर हम उसके ऊपर पूरी तरीके से कमरबद्ध तरीके से काम करें तो हो सकता है कुछ थोड़ा फ़ायदा हो जाए। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे ये जो प्रोग्राम हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट अपॉइंटेड कमेटी ने भी बताया है कि किस तरीके से प्रदूषण बढ़ जाए तो क्या-क्या हमको कदम उठाने चाहिए, ये सारे के सारे इमरजेंसी इश्यूज़ हैं। They are all palliative, they are not curative. Curative करने के लिए हमको बहुत पहले से सोचना पड़ेगा और इसके अंदर दीर्घकालीन और शॉर्ट टर्म दोनों तरह के मेजर्स हमको लेने पड़ेंगे। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि काफ़ी सारी समस्या ऐसी है जो हमारी अपनी क्रिएट की हुई है और उसको हमने कॉम्प्लेक्स बनाया गया है और हर रोज़ हम उसे कॉम्प्लेक्स बनाए जा रहे हैं। पराली की आपने बात की, तो आप देखिए कि हमने जो धान की खेती की बुवाई इतनी पीछे खिसका दी है कि बजाय सितंबर में वो जलाएं, जबकि वो वेस्ट ईस्ट हवा चलती है तो वो पराली की समस्या उतनी नहीं थी। लेकिन अब क्या होता है कि चूंकि हमें नीचे से ज़मीन का पानी बचाना है तो हमने उसको पीछे खिसका दिया है, तो नतीजा ये होता है कि अब इस टाइम पे वो पराली जलाते हैं और जिसकी वजह से उनके पास में गेहूं बोने की ज़मीन तैयार करनी होती है, प्रेशर में रहते हैं और जलाना ही एक उनके लिए एक साधन है। तो यहाँ पे हमको सोचना पड़ेगा जो सरकारी हमने फरमान जारी किया है। देखिए, पंजाब में और हरियाणा में कोई किसान धान की रुपाई नहीं कर सकता जब तक कि वो डेट के अंदर न हो, और वो डेट पीछे खिसकी गई है। और पानी के साधन को बचाने के लिए उन्होंने ये किया है। और दूसरी बात यह है कि पानी का साधन हम इसलिए बचा रहे हैं क्योंकि हमने एक ऐसी नीति बनाई है कि बिजली आपको मुफ्त मिलेगी और पावर आपको मुफ्त मिलेगी और पानी भी आपको मुफ्त मिलेगा। तो अगर ऐसी स्थिति है और फिर इसको बचाने के लिए हम एक नियम बना देते हैं तो ये सारी समस्या हमारी अपनी क्रिएट की हुई है। दूसरी बात जो सबसे बड़ी बात है, इसको टिकाऊ हम कहेंगे, मामला हो सकता है कि हमें पंजाब की खेती के बारे में गहराई से सोचना है। क्या वहाँ पर ये जो धान की खेती है ये सस्टेनेबल है लॉन्ग टर्म में?
अभी तक तो हमने ले लिया, क्योंकि देखिए वहाँ का पंजाब का किसान धान की बुआई करना नहीं जानता, वो बाहर से लेबर मंगाता है, बुआई कराता है, उसके बाद में आराम से वो बैठता है और काटने के बाद में वो एमपीएस के थ्रू उसको बेच देता है। लेकिन इस सब के होने से क्या होता है कि वहाँ की ज़मीन एकदम खोखली हुई चली जा रही है, पानी नीचे चला जाए, तो ये तो सस्टेनेबल है ही नहीं। अर्लियर the better, अगर हम इसको करें और एक ऑल्टरनेटिव क्रॉपिंग सिस्टम लाएं, पॉली हाउस बना करके करके, तो फार्मर की इनकम भी बढ़ेगी और ज़मीन के अंदर पोषक तत्व भी बढ़ेंगे और उसके साथ साथ पानी का संरक्षण भी होगा। एक बात मैं और बता देना चाहता हूँ कि अभी तक हमको ये समझना चाहिए कि एक तो लॉन्ग डिस्टेंस डिस्पर्सल होता है और दूसरा होता है लोकल। तो यहाँ पे दोनों ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में कोई कारगर न तो सोच बनी है और न इसके बारे में हमने गहराई से सोचा है। और तीसरी बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि रिसर्च के ऊपर जब तक हम रिसर्च नहीं करेंगे और साइंटिफिक स्टडी नहीं करेंगे और एनालाइज नहीं करेंगे, हम कारगर कदम ले ही नहीं सकते हैं। और उसके ऊपर खर्चा अगर आप देखें तो एकदम नगण्य है।
ठीक। बी सेन गुप्ता साहब, सतत विकास लक्ष्य यानी एसडीजी गोल्स को हासिल करने के लिए आ, कुछ तरीक़े और कुछ लक्ष्य तय किए गए हैं। आ, हमारे यहाँ 1981 से प्रदूषण निवारण और नियंत्रक अधिनियम कानून भी है। फिर अभी वायु प्रदूषण की समस्या से निपटने के लिए पिछले साल 10 जनवरी 2018 को राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम शुरू किया गया। इस सब के बावजूद हम अपने वायु प्रदूषण पे नियंत्रण नहीं पा पा रहे हैं, क्या वजह है?
देखिए, अभी जो स्कीम इन्होंने लागू किया है उसमें टारगेट दिया है कि पाँच साल के अंदर ये जो total pollution concentration of P M two point five पच्चीस परसेंट कम हो जाएगी। लेकिन ये कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं, ये बहुत ही कंफ्यूजन कंफ्यूजिंग चीज़ है। कंसंट्रेशन तो आज बारिश हो गई कंसंट्रेशन कम हो जाएगा, कल बारिश नहीं हुई मेट्रोलॉजिकल कंडीशन एडवर्स हो गया, कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी। हमें पोल्यूशन लोड पे बात करनी चाहिए। अच्छा देखिए, हमारे यहाँ क्या जो भी स्कीम बनी है, एक्शन प्लान बनी हुई है, इसमें कोई, जैसे प्रोफेसर साहब ने भी बोला, साइंस बेस्ड नहीं है ये। हमें जो एक्शन प्लान बनाना है वो साइंस बेस्ड होनी चाहिए। What is science based means? हमें इन्वेंट्री ऑफ पोल्यूटेंट्स करनी है, हमें पोल्यूशन मॉनिटरिंग करनी है, हमें एयर क्वालिटी मॉडलिंग करनी है, इसके बाद हमें सोर्स अपॉर्शनमेंट स्टडी करनी है जिसमें हमें पता चले कि किस सोर्स से कितना पोल्यूशन आ रहा है, गाड़ियों से कितना पोल्यूशन आ रहा है, पराली से कितनी आ रही है, आपकी ब्रिक किल से कितनी आ रही है, डीजी सेट से कितनी आ रही है। ये जब तक नहीं हम सोर्स अपॉर्शनमेंट स्टडी नहीं करेंगे ये नहीं पता चलेगा। ये सारे पांच स्टडी जो है साइंस बेस्ड है, इसके बाद ही हमें एक्शन प्लान बनानी चाहिए और इस एक्शन प्लान को बड़ी सख्ती से इंप्लीमेंट करनी चाहिए। अभी हम कह रहे हैं कह रहे हैं हम एडहॉक मेजर्स ले रहे हैं, कभी कहते हैं ऑड इवन कर देते हैं, कभी करते हैं हम इसको ब्रिक किल को बंद कर देंगे, कभी हम कहते हैं कि इंडस्ट्री को हम रात को कंस्ट्रक्शन नहीं होने देंगे। तो these are the ad hoc arrangements. तो एक इंटीग्रेटेड अप्रोच होना चाहिए। तो मैं मैं शुरू से कहता आया हूँ कि Air Pollution कंट्रोल के लिए आ, आपके पास एक integrated approach based on science होनी चाहिए, जो नहीं है।
प्रोफेसर सी के वार्ष्णेय, ये जो कारण अभी हमने इसके डिस्कस किए, इसके रोकने के लिए क्या किया जाना चाहिए, अब हम उस पर आते हैं। आ, जो आप बता रहे थे ये सारी चीज़ें, इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कि जो चीज़ इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रही है, क्या किया जाना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले तो यह है कि इसकी जो चौकसी है वो हमें बढ़ानी पड़ेगी, और चौकसी बढ़ाने के बाद में फिर इम्प्लीमेंटेशन का सवाल है।
चौकसी कैसे होगी?
चौकसी का मतलब है कि हमें ज़्यादा लोग चाहिए जो कि बता सकें कौन इंडस्ट्री या कौन ऐसी जो क्रिया है जिससे कि अधिक पोल्यूशन हो रहा है। तो और दूसरी बात है कि डिपेंडेबल मेजरमेंट होनी चाहिए। अब आजकल क्या होता है कि हर आदमी कुछ न कुछ एक मेजरमेंट की एक संख्या बताता है, तो क्या वो कंपेरेबल हैं, इसके बारे में भी
तो क्या आज के इस विज्ञान के दौर में जब हर चीज़ सैटेलाइट से पता कर ली जाती है, इसके बारे में नहीं जानकारी?
देखिए, सैटेलाइट से जो भी पिक्चर आ रही है वो नासा से आ रही है, आपका अपना सैटेलाइट अभी इसको आपको नहीं पूरी तरह बता। हालांकि संभव है कि सैटेलाइट से पता किया जाए, लेकिन इन सब के अंदर धनराशि लगती है, और जैसा मैंने बताया पहले से हमको इसके बारे में सोचना होगा, समझना होगा। ये ऐन वक्त पे और लास्ट मिनट पे ये काम नहीं हो सकते हैं। तो एक तो यह है कि हम दूसरी जगह के डेटा के ऊपर डिपेंड करते हैं, कभी शिकागो की स्टडी आती है उससे हम प्रभावित हो जाते हैं, कभी अपनी स्टडी आते हैं तो हम समझते हैं कि हमारे आंकड़े मिल नहीं रहे हैं और रिजल्ट मिल नहीं रहे हैं। जैसे कि एटीएम ने जो अपना ट्रॉपिकल मेट्रोलॉजी है उनकी और अपने इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट की एक स्टडी है, तो ये ऑड इवन पे वो एक सहमति नहीं बना पा रहे हैं। तो एक बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि ये सिर्फ दिल्ली की समस्या नहीं है, मैं समझता हूँ ये पूरे उत्तर भारत की समस्या है। ये सब हिमालयन ट्रैक कम्प्लीटली जो अपना जिसको हम कहते हैं कि गैंजेस प्लेन है, तो ये उसकी समस्या है। तो वहाँ पर हमें देखना पड़ेगा छोटे-छोटे जो टाउन हैं या बड़े-बड़े जो टाउन हैं। देखिए, अभी हमने कहा शहरों का, लेकिन मैं समझता हूँ काफ़ी सारे इंडस्ट्रियल टाउन हैं जहाँ खदान है, और ये सब जगह वहाँ पे बहुत भारी समस्या है कण प्रदूषण की। और उसको समझने के लिए हमें एक, मैं समझता हूँ कि पूरे नॉर्थ इंडिया वाइज एक हमें स्कीम बनानी पड़ेगी जिसमें कि हर छः स्टेट्स जो हैं वो सब आकर के पूल करें और उसके साथ में बात करें। आज तक जो प्रदूषण से प्रभावित स्टेट्स हैं वो एक दफ़े मिली भी नहीं हैं। तो ऐसी समस्या है जिसके अंदर कि हमारा टनल विजन है, हमें ये छोड़ना पड़ेगा, आउट ऑफ बॉक्स सोचना पड़ेगा, और सबसे बड़ी बात है एविडेंस बेस्ड प्लान बनाना पड़ेगा, जिसकी कि हम समझते हैं अभी कॉन्सेप्ट हम लोगों ने अच्छी तरीके से अप्रिशिएट किया नहीं है और न उसके बारे में बातचीत ही होती।
ठीक है। सेन गुप्ता साहब, ये जो पिछले साल कार्यक्रम राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम 10 जनवरी 2018 को शुरू किया गया, इसमें 102 शहरों को लिया गया है और इसमें ये लक्ष्य रखा गया है कि साहब 20 से 30 फीसदी तक इसको कम किया जाए, अनुमानित राष्ट्रीय लक्ष्य जिसको कहते हैं, ये अचीवेबल है क्या, किया जा सकता है?
देखिए 102 जो उन्होंने शहर इंडस्ट्रियल क्लस्टर और शहर लिए हैं, ये इसको हम नॉन अटेनमेंट सिटीज़ कहते हैं। यहाँ पे पोल्यूशन मेज़र किया गया और पाया गया कि ये मानक से ऊपर है और पाँच साल तक ये ऊपर रहा, इसीलिए इसको नॉन अटेनमेंट सिटीज़ डिक्लेयर किया गया है। इसमें हमारी स्कीम कहती है कि हम पच्चीस परसेंट तक पोल्यूशन कम करेंगे, लेकिन उसके लिए जो ठोस एक प्रोग्राम बनाना है वो नहीं बन पाया अभी तक।
जी।
मैंने जैसे कहा कि हमें इंटीग्रेटेड अप्रोच लेनी है, साइंस बेस्ड अप्रोच लेनी है और उसको फिर कार्यान्वयन करना है, उसको फिर इम्प्लीमेंट करना है, लेकिन हुआ नहीं है। तो हमें, मुझे लगता नहीं है कि अगर जल्दी से अगर ये सारे स्टेप ना लिए जाएं तब तक, अभी तक क्या हो रहा है, पोल्यूशन कंट्रोल के नाम में पोल्यूशन मॉनिटरिंग हो रही है, मेजरमेंट हो रही है। तो सरकार जो है काफ़ी पैसा स्टेट बोर्ड को और सेंट्रल बोर्ड को दे रही है और ये लोग इसको पोल्यूशन मॉनिटरिंग नंबर्स बढ़ा रहे हैं। मतलब आज हमारी पाँच स्टेशन था, हम दस स्टेशन कर दे रहे हैं, पंद्रह स्टेशन, लेकिन वो स्टेशन का रख रखाव, उसमें डेटा जो है करेक्ट डेटा है, उसके लिए हम क्या सुनिश्चित, हम लोग श्योर हैं, क्योंकि उसमें सबसे बड़, बहुत बड़ी भूमिका है कैलिब्रेशन ऑफ द इक्विपमेंट का। मैंने अभी एक सर्वे किया है और मुझे ये बहुत दुख के साथ आपको कहना पड़ रहा है कि काफ़ी स्टेशन में कैलिब्रेशन जो है प्रॉपरली नहीं हो रही है, इसलिए जो उसका डेटा आ रहा है उस पर थोड़ा सा क्वालिटी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो इसीलिए हम ये नहीं कह सकते केवल पॉल्यूशन मॉनिटरिंग से पॉल्यूशन कंट्रोल हो जाएगा और हमें वो जो 25 परसेंट का ये रिडक्शन बता रहे हैं वो हो जाएगा, ऐसा होगा नहीं।
देखिए, एक चीज़ मैं और बता देना चाहता हूँ कि जहाँ तक मानक का सवाल है, हमको इसके बारे में भी थोड़ा सोच लेना चाहिए और ठीक से इसे समझना चाहिए। जो पी एम टू पॉइंट फाइव का मानक है डब्ल्यू एच ओ का, वो ट्वेंटी फाइव है। हमारे यहाँ वो बहुत अधिक है, मतलब डबल से ज़्यादा है, पहली बात। तो अगर हम कहते हैं कि मानक के अंदर है, इसके मानी है कि वाकई में पोल्यूशन अभी अधिक है। मैं आपको बताता हूँ, मैं कुछ देख रहा था और बड़े शहरों में, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में क्या स्थिति है। पेरिस में पी एम टू पॉइंट फाइव सत्रह है और हमारे यहाँ वो तीन सौ के करीब जाता है और या उसके ऊपर भी उछाल मारता है।
जी। जी।
तो आप समझिए कि न्यूयॉर्क के अंदर भी ये, हाँ मैं वही कह रहा हूँ, तो आप समझिए पहले तो हमने खुद ही उसको डबल रखा हुआ, हंड्रेड परसेंट ज़्यादा रखा हुआ है, उसको हम समझते हैं कि ये सुरक्षित है, लेकिन वाकई में वो सुरक्षित नहीं है वो।
तो 700 तक जा रहा है।
तो इस बात को हमें समझना चाहिए। तो पहली बात तो है कि मानक के बारे में भी हमें थोड़ा सा दोबारा से सोचना है। एक समय था जब इसको माना गया था कि ऐसा होगा, क्योंकि हम एकदम बहुत तगड़े स्टेप्स नहीं ले सकते हैं, बहुत कठिन स्टेप्स नहीं ले सकते हैं, लेकिन अब समय आ गया है क्योंकि ये जनमानस के स्वास्थ्य का सवाल है और इसमें हमारी जो भविष्य की जो संतति है और जो आने वाली जनरेशन है उसके मेंटल डेवलपमेंट के ऊपर इसका बहुत कुप्रभाव पड़ता है। इन सबको देखते हुए तीसरी बात और हमें समझनी होगी कि इसका आर्थिक पहलू बहुत भारी है।
अगर आप समझें तो ये रोड के अंदर जो ट्रैफिक कंजेशन होता है और दूसरी जो वायुमान की जो हमारी फ़्लाइट्स हैं वो डिले होती हैं, गाड़ियों के अंदर टाइम नहीं हम मेंटेन कर पाते हैं ट्रेन का, इन सब का मिला करके हमारे यहाँ जो विदेशी आते हैं पर्यटक, उनकी मात्रा में बहुत घट गया है और इस वजह से हमें बहुत आर्थिक नुकसान हो रहा है। आर्थिक नुकसान ही नहीं हो रहा है, कई तरह के हमारे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी इसकी वजह से ख़त्म हो रहे हैं। तो इन सबको देखते हुए हमको एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव व्यू लेना पड़ेगा कि जो भी हम इसमें इन्वेस्ट करेंगे, मेरा अपना मानना ऐसा है कि वो हमको आर्थिक रूप से भी बड़ा लाभकारी रहेगा। स्वास्थ्य के रूप से तो रहेगा ही, लेकिन आर्थिक रूप से भी उसके बड़े भारी लाभ मिलेंगे और वो लाभ बड़े विस्तृत होंगे और आम जनता को उससे बहुत फ़ायदा होगा। तो इस सबको देख करके जल कल्याण का और जन स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से हमें इस समस्या के ऊपर जल्दी से जल्दी कारगर कदम उठाने हैं और इसको साइंटिफिक तरीके से, जैसा कि एक दफ़े हमें दोबारा इसके ऊपर जोर देना चाहता हूँ कि वैज्ञानिक तरीके से और वैज्ञानिक रूप से हमें अपनी योजना बनानी है ताकि इसके बारे में हम सुनिश्चित कर सकें कि पर्यावरण को हम रखें। देखिए, एक छोटी सी बात और बताना चाहता हूँ। हमें पता है कि सर्दी के दिनों में हमारी जो प्रॉब्लम है कि पोल्यूशन ट्रैप हो जाता है, तो हमें पहले से ये कदम उठाने चाहिए, बजाय इसके कि जब हो जाता है उसके बाद हम चेतते।
ठीक, सेन गुप्ता साहब, क्या कदम उठाने चाहिए? प्रोफेसर साहब ने इसके बारे में बताया, लेकिन हम डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट बताती है कि दुनिया के 20 सबसे प्रदूषित शहर में से 14 भारत में है, यानी सिर्फ 6 बाहर हैं। एशिया में वायु प्रदूषण के होने वाली अकाल मौतों के मामले में भारत पाँच देशों में जो टॉप पाँच हैं उसमें शामिल है। भारत में करीब छियासठ करोड़ लोग ऐसी जगहों पर रहने को मजबूर हैं जहां हवा में प्रदूषण की मात्रा राष्ट्रीय औसत से कहीं ज़्यादा है, यानी आधी से ज़्यादा आबादी, हम 130 करोड़ का देश होने की बात करते हैं, उसमें से छियासठ करोड़ लोग वो अच्छी जगह पे नहीं है। फिर ये जो हम राष्ट्रीय स्वच्छ भारत कार्यक्रम हो, स्वच्छ वायु कार्यक्रम हो या और जो चीज़ें हैं, ये तो बिल्कुल ऊँट के मुंह में ज़ीरा जैसा है।
जी जी, मैं एक और बताऊं, मैं पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की तरफ से हूं, तो मैं जानता हूं कि हर स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में कितने लोग इस पर काम करते हैं। आप अगर जैसे उत्तर भारत का इतना बड़ा प्रॉब्लम है, यूपी पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में जाइए तो आपको देखिए मिलेगा तीन या चार लोग वायु प्रदूषण केवल काम कर रहे हैं और उन उनकी जो है नॉलेज और उनकी जो स्किल बहुत वो है, तो उनको कैपेसिटी बिल्डिंग बहुत ज़रूरत है। बिहार में चले जाइए, वहाँ दो आदमी केवल काम कर रहे हैं। पंजाब हरियाणा में इसी तरह का है। तो हमें कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है, और लोग अपॉइंट करना है, उनको प्रॉपर ट्रेनिंग देनी है और उनको ये जो है सोर्स अपॉर्चुनिटी स्टडीज़ और मॉडलिंग वगैरह में काफ़ी उनको जानकारी देनी है जिससे वो लोग कर सके अपने से। अभी तो सारे वो लोग कंसल्टेंट बाहर से बुला रहे हैं, उनसे काम करवा रहे हैं और काफ़ी अध्ययन हो रही है, लेकिन उसका जो है पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड या और कोई संस्था ऐसी नहीं है जो इसको कर सके। तो ये बहुत बड़ी कमी।
और क्या कारण है कि जो लोग वायलेट करते हैं, जो पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री हैं, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हो पाती, कोई बड़ा फ़ाइन नहीं है हो पाता?
नहीं, आजकल तो एनजीटी बहुत फाइन लगा रही है। अब वो फाइन का पैसा मैं, मैंने सुना है कि सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के पास बहुत ज़्यादा पैसा इकट्ठा हो गया है, उनको उनको खर्च करना है रिमीडिएशन पे, तो फाइन तो एनजीटी सीधा लगा रही है। और एनजीटी ने CPCB को बोला है कि एनवायरमेंटल कंपनसेशन पॉलिसी बनाए, उन्होंने बना भी दिया है। अब पर डे बेसिस में अगर वो कोई मानक मान नहीं रहा है तो उसे फाइन हो रही है। लेकिन हमारे यहाँ देश में इम्प्लीमेंटेशन का बहुत बड़ा एक इशू है, क्योंकि जो लोग जाते हैं चेक करने उनकी भी उनका नॉलेज उतनी नहीं है, वो लोग मेजरमेंट प्रॉपरली नहीं कर पाते हैं, तो जो कभी जो असेसमेंट होती है पॉल्यूशन का वो भी ठीक से नहीं हो रहा है। तो और ऐसे जैसे मैंने बोला कि मैन पावर की एक्वर्ड शॉर्टेज है, तो अब इतनी सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, हर इंडस्ट्री के पीछे तो लग नहीं सकते, तो इस तरह इसलिए वो implementation of the law is very weak.
Professor साहब, सरकार ने, केंद्र सरकार ने वायु प्रदूषण रोकने के लिए जो कदम उठाए हैं उन्नीस सौ इक्यासी के अपने कानून के तहत, उसमें एक तो वायु गुणवत्ता के आकलन के लिए एक निर्वा निगरानी नेटवर्क की स्थापना करना, सीएनजी और एलपीजी जैसे स्वच्छ गैसीय ईंधन को बढ़ावा देना, पेट्रोल में इथेनॉल की मात्रा बढ़ाना, राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी एक्यूआई की शुरुआत, एक अप्रैल 2020 तक वाहनों को बीसी सिक्स से बीसी कितना
Bharat stage six तक करना है, फोर से सिक्स।
Bharat stage हाँ फोर से सिक्स तक लाना।
फोर से सिक्स तक लाना, बायोमास जलाने पर बैन, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देना, आ, सभी इंजन चालित वाहनों के लिए प्रदूषण नियंत्रण सर्टिफिकेट लेना ज़रूरी है, ग्रीन गुड्स डीड्स अभियान के तहत पर्यावरण संरक्षण को मजबूत करना, ये लक्ष्य रखे गए हैं। इन पे आपको अमल होते हुए कहीं दिख रहा है?
देखिए, ये सब लक्ष्य तो बहुत ही मेरे ख्याल से अच्छे हैं और इसमें कोई दुष्ट या कोई ऐसी त्रुटि नहीं है, लेकिन सवाल यह है कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। अब देखिए, हमारे यहाँ जो इलेक्ट्रिक व्हीकल आने की एक डेट रखी गई थी वो धीरे धीरे पीछे खिसक रही है, क्योंकि हमारे पास में वो इंफ्रास्ट्रक्चर अभी तैयार नहीं है। और दूसरी बात यह है कि अभी तक जो हम सिक्स तो लाएंगे और शायद सिक्स के लिए जो एक फ्यूल है जो उत्तम क्वालिटी का है, जिसके अंदर सल्फर कंटेंट बहुत ही कम होगा, वो शायद अब दिल्ली में मिल भी रहा है, एनसीआर में मिल भी रहा है, और शायद 2001 अप्रैल 2020 तक वो और उसका नेटवर्क बढ़ेगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि जो हमारे पुराने जो नंबर चार, जो भारत चार के जो व्हीकल हैं वो तो कंटिन्यू करेंगे, तो इसका जो असर होगा और जो इसका जो शिफ्टिंग टाइम पीरियड होगा, जिसको हम कहते हैं टर्नओवर टाइम पीरियड, वो इतना अधिक होगा कि हमें आसानी से कोई हमें पोल्यूशन से बहुत जल्दी निजात नहीं मिलने वाली है।
और दूसरी बात जो सबसे बड़ी है कि पोल्यूशन एक जो बड़ी मात्रा है वो इस वजह से है कि ये हमारे यहाँ बहुत एडल्ट्रेशन होता है।
जी।
तो मैं आपको शॉर्ट में ये बताना चाहता हूँ कि ये सिर्फ पोल्यूशन मॉनिटरिंग या रिसर्च वाली बात नहीं है, इसमें बहुत सारे सरकारी महकमे और तंत्र हैं, उनको इसके अंदर अपना योगदान देना है जिसके बारे में नहीं सोचा जाता है। दो सरकारें आपस में बात नहीं कर पाती हैं। और जहाँ तक कि मैं समझता हूँ कि जो डीजल सेट का परमिशन दी गई है उसके अंदर हमारे पोल्यूशन बोर्ड के जो उद्देश्य हैं उनके अंदर क्लैश हो रहा है। तो हमारे यहाँ पॉलिसी पैरालिसिस है एक तरीके से कि एक कुछ कहता है दूसरा कुछ कहता है। जहाँ तक कि पेट कोक का सवाल है जो कि एक बहुत ही पोल्यूशन करने वाला एक ईंधन है, तो उसके बारे में भी बहुत चर्चा रही कि इसको इंपोर्ट किया जाए नहीं किया जाए। एक दफ़े समय आया कि इसको बंद कर दिया जाए, उसके बाद में दूसरे महकमे ने सरकार के ने कहा कि नहीं नहीं इसको चालू रखिए, इसके बिना काम नहीं हो सकता, सीमेंट इंडस्ट्री बर्बाद हो जाएगी। तो जब ऐसी समस्या है कि जहाँ तक कि मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम का सवाल है, उन्होंने तो कहा इसको बंद कर दीजिए, लेकिन हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट का नहीं नहीं आप इसको अभी चालू रखिए वरना इससे ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो इन सब समस्याओं को देखते हुए बहुत ज़रूरी है कि समन्वय होना ज़रूरी है। और जहाँ तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का सवाल है, वो उनका अचीव करना तो बहुत मुश्किल है इस, इस हालात में। और इसलिए हमको ये समझ लेना चाहिए कि आर्थिक उन्नति के लिए और स्वास्थ्य उन्नति के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है कि इसके ऊपर गहराई से काम हो। और मैं समझता हूँ हर व्यक्ति को, ख़ास तौर से जो सरकार में है और जो विभिन्न विभिन्न विभागों में हैं, उन सबको इसके बारे में अच्छी तरीके से जान पहचान होनी चाहिए, जिसको हम कहते हैं सेंसिटाइजेशन एज वेल एज उनका एक ट्रेनिंग कोर्स होना चाहिए और मैन पावर डेवलपमेंट होना चाहिए।
ठीक। सेन गुप्ता साहब, हम इस चर्चा के बिल्कुल अंतिम चरण में हैं। आपकी का फाइनल कमेंट, आखिरी टिप्पणी के प्रदूषण की समस्या से हम कैसे निजात पाएं और अगले साल फिर हम इसी पे चर्चा ना करें।
देखिए, अभी हमें जो एकदम से गवर्नमेंट को, पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को एक स्टेप लेना चाहिए। They should plan a integrated approach for air pollution control. इस तरह पीस मील एडहॉक मेजरमेंट से नहीं होगा जी। एक हमें इंटीग्रेटेड अप्रोच लेनी है, साइंस बेस्ड अप्रोच होनी चाहिए। सारे जो पोल्यूशन का कारण है, चाहे वो माइक्रोमीटरोलॉजिकल कारण हो, कंडीशन कारण हो, चाहे वो पराली जलाने से हो, चाहे वो थर्मल पावर प्लांट से हो, चाहे वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से हो, डीजी सेट से हो, इन सबको एक साथ एक इंटीग्रेटेड अप्रोच लेके सबका कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। केवल एक करने से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, ये तो मैं बिल्कुल क्लियर हूँ। और जितनी जल्दी हो जाए एक इंटीग्रेटेड अप्रोच और लोगों का स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड और सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में कैपेसिटी बिल्डिंग, ये सब चीज़ एक साथ होने से हमें नेक्स्ट ईयर कुछ राहत मिल सकती है। नहीं तो फिर हम यही पोल्यूशन मेजरमेंट करते रहेंगे और कहते रहेंगे कि पोल्यूशन ज़्यादा है।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर सी के वार्ष्णेय और बी सेन गुप्ता साहब हमारे साथ इस चर्चा में भाग लेने के लिए। हम उम्मीद करेंगे कि इस चर्चा में जो बातें कही गई हैं सरकार शायद उन पर अमल करेगी और अगले साल हम फिर इसी विषय पर, इसी संकट पर बातचीत करने के लिए मजबूर नहीं होंगे। मेरे साथ इस चर्चा में इतना ही। इजाज़त दीजिए। नमस्कार।